हेलो एवरीवन, मैं अभिषेक शुक्ला स्वागत करता हूं आप सभी का एक नए वीडियो में। तो प्यारे बच्चों, हमने टॉपिक स्टार्ट किया इडियम्स एंड फ्रेजेस और अभी तक दो वीडियोस इसके फिनिश कर दिए हैं। आज कंटिन्यू करते हैं इसी टॉपिक को और स्टार्ट करते हैं इसका पार्ट थर्ड। तो टॉपिक इडियम्स एंड फ्रेजेस क्या कर रहे हैं, क्वेश्चंस सॉल्व। चलिए क्वेश्चन नंबर 41। क्वेश्चन नंबर 41 है फैमिलियरिटी ब्रीड्स कॉन्टेम्प्ट। देखो फैमिलियरिटी वर्ड का मतलब क्या है, जब आप किसी के साथ बहुत ज्यादा फैमिलियर हो जाते हैं तो ये ब्रीड्स किसे जन्म देती है, ये कॉन्टेम्प्ट, अपमान को, तिरस्कार को। इसका मतलब है घर की मुर्गी दाल बराबर, ऐसा। तो जब आप किसी व्यक्ति के बारे में सब कुछ जान जाते हैं तो इसका मतलब फिर आप उसे उतनी इंपॉर्टेंस नहीं देते जितनी पहले दी जाती थी, ऐसा कुछ। चलो देखो क्या होगा, routine has to be broken to bring excitement to life. Routine को तोड़े नहीं। Too many people living closely will eventually cause bitterness, नहीं। If you do an undesirable things daily it becomes acceptable, हो जाता है क्या एक्सेप्टेबल? नहीं। क्लोज एसोसिएशन विद समवन, अगर किसी व्यक्ति के साथ क्लोजली एसोसिएटेड है, leads to a loss of respect for them. घर की मुर्गी दाल बराबर हो गई। कौन सा ऑप्शन हो जाना है? Option number A. 42, all bark and no bite. क्या करते हैं? केवल ये बार्क करते हैं, भौंकते हैं ये केवल, क्या नहीं करते, काटते तो है ही नहीं कभी है। So all bark and no bite, ऐसा है जो गरजते हैं वो बरसते नहीं, ऐसा। तो इनकी बातें तो कैसी है, इनकी बातें तो हैं बड़ी बड़ी, लेकिन जब इनसे पूछते हैं भाई आज तक आपने क्या अप्लाई, क्या एग्जीक्यूशन किया, तो एग्जीक्यूशन के नाम पर कुछ नहीं है, बातें ही बड़ी है बस। Children should only be scolded but never beaten, नहीं, he must be beaten, ऐसा कहना चाह रहे हैं। To be full of big talk but lacking action, बातें कैसी बड़ी बड़ी, एक्शन के नाम पर कुछ नहीं किया, उसमें तो एफर्ट्स लगते हैं। 43, a fool and his money are easily parted. जो मूर्ख व्यक्ति है और जो उसका पैसा है वो बड़ी आसानी से क्या हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, अगर एक समझदार व्यक्ति को पैसा दिया जाए तो अच्छी जगह इन्वेस्ट करता है या उसे सेव करके रखता है। अगर एक मूर्ख व्यक्ति के पास खूब सारा पैसा भी आ जाएगा तो उसे लगेगा भाई अब इस पैसे का क्या करूं, और वो इधर उधर उस पैसे को उड़ा देता है और फिर से गरीब हो जाता है। So a fool and his money are easily parted. देखो, a foolish person spends money carelessly and will soon be penniless. जो अगर मूर्ख व्यक्ति को पैसा दिया गया है तो वो उसे जल्दी उड़ा देगा और वापस से क्या हो जाएगा, जैसा पहले था, गरीब हो जाएगा। 44, I met him after a long time, बहुत दिनों बाद मैं उससे मिला, but he gave me the cold shoulder, और उसने मुझे क्या दिया, ये जो कोल्ड शोल्डर था वो मुझे दे दिया, बोले ये ले जाओ।
किसी व्यक्ति को कोल्ड शोल्डर देना, इसका मतलब सेंस कैसा दे रहा है? पहले तो यहां चेक करो क्या लिखा है, बट लिखा है I met him after a long time, तो फिर तो वो एक्साइटेड होना चाहिए था ना, अरे वाह इतने दिनों बाद मिल रहे हैं। लेकिन यहां तो कंजंक्शन ही बट लिखा, इसका मतलब लॉन्ग टाइम के बाद मिले तो सही, लेकिन कुछ फ्रूटफुल नहीं हुआ, कॉन्ट्राडिक्टरी हुआ, क्योंकि कंजंक्शन बट लिखा है। तो I met him after a long time but he gave me the cold shoulder, इसका मतलब उसने मुझे अच्छा रिस्पॉन्स नहीं दिया, मुझे क्या किया, अवॉइड किया, इग्नोर किया। देखो तो give somebody the cold shoulder का मतलब है to ignore someone, to avoid someone. Scolded me नहीं, abused me not directly, insulted me not directly, क्या किया उसने, मुझे इग्नोर किया, he ignored me. A dime a dozen, a dime a dozen का मतलब क्या है बच्चों? देखो अगर कोई चीज कम है अवेलेबल मार्केट में तो उसकी वैल्यू और इंपॉर्टेंस बहुत रहती है, लेकिन अगर कोई चीज बहुत सारी, जैसे देखो अनियन अगर कम मिल रहे हैं मार्केट में तो उसकी वैल्यू रहती है और 100 रुपए 150 रुपए पहुंच जाती है। जैसे नींबू जी बन गए थे थोड़े दिन पहले, ऐसा ही होता है। लेकिन अगर कोई चीज ऐसे थोक के भाव अवेलेबल है तो फिर उसकी क्या इंपॉर्टेंस रहती है, वो तो कहीं भी मिल जाएगी और उसकी प्राइस भी ज्यादा नहीं होनी है। इसे ही कहते हैं अ डाइम अ डजन। देखो जरा, स्ट्रेंथ is in numbers, कभी कभी नंबर ज्यादा होना भी दिक्कत है। People who say bad things have no value, नहीं। Very common and of no particular value, a dime a dozen. कौन सा ऑप्शन होगा? Option number C. Very common, हर जगह अवेलेबल है और आपको इनका स्पेसिफिक पर्टिकुलर वैल्यू भी नहीं है इस कारण। 46, टू ड्राइव समवन, और कहां ले गए ड्राइव करके? अप the wall, wall के ऊपर तक। तो इसका मतलब है किसी का पारा चढ़ा देना, किसी को गुस्सा दिला देना, किसी को इरिटेट कर देना। टू मेक समवन, कैसा? To make someone very irritated. 47, to spin one's wheels, to spin one's wheels, तो क्या हो रहा है इससे, क्या मिल रहा है आपको ये करके? कुछ नहीं मिल रहा, जाओ बाहर और कहीं काम ढूंढो। तो स्पिन वंस व्हील्स का मतलब क्या है? टाइम खराब करना है, और क्या है? टाइम खराब करना। टू टेक अ चांस कहां लिया? To do a job quickly कहां की? To narrate someone a confusing story नहीं, it is to waste one's time. Stop spinning your wheels and do something constructive. 48, to spill the beans, spill कर देना मतलब क्या हो जाना है? दूध स्पिल ओवर हो जाता है, और जहां आपने रखा है गैस पे ऑन है, थोड़ी देर बाद ऊपर आया ऊपर आया और फिर नीचे गिर गया, उफन गया, ऐसे कहते हैं उफन जाना। तो ये भी उफन गया, क्या बीन्स उफन गए यहां।
तो स्पिल the beans का मतलब क्या है? आपने अपनी बात किसी को बताई ये कहकर कि ये सीक्रेट है और किसी के साथ शेयर मत करना। जब आपसे नहीं बची तो वो कैसे बचाएगा? उसने ये बात मानो ए ने बी को कही, बी ने ये बात सी को कह दी और उसे भी यही कहा भाई किसी को बताना मत। तो जब आप स्पिल the beans करते हो तो अनइंटेंशनली, बिना खराब इंटेंशन के आपके मुंह से वो बात निकल जाती है। ब्लर्ट आउट कहते हैं जिसे, रिवील कर देना। तो स्पिल the beans का मतलब क्या है? टू रिवील कर देना सीक्रेट इंफॉर्मेशन, जिसे सीक्रेट ही रखना था और आपने किसी बुरे मन से नहीं किया ऐसा, कोई इल या कोई जेलस फीलिंग नहीं है, ये तो अनइंटेंशनली ऐसा हो गया। 49, the ball is in your court. Ball कहां है? बॉल अब आपके पाले में है, अब आप हिट करो उसे, अब आप बताओ इसका क्या करना है। तो अगर कहा गया the ball is in your court, इसका मतलब अब आपको डिसीजन लेना है, आपके अकॉर्डिंग अब चीजें होगी। You have been put into a dilemma, आपको किसी असमंजस वाली सिचुएशन में डाल दिया गया है, नहीं। You will be blamed for crimes that you have not committed, नहीं। You have got a fantastic opportunity, नहीं, फैंटास्टिक अपॉर्चुनिटी नहीं है। The ball is in your court का मतलब है it is up to you to make the next move. आप बताओ अब नेक्स्ट क्या करना है, आपसे तो बता, आपको तो बोल दिया, अब आप बताओ क्या करना है। 50, the manager, क्या किया मैनेजर ने? Doctor the accounts of the company, जो कंपनी के अकाउंट्स था उसके साथ डॉक्टर कर दिया गया है। बच्चों यहां डॉक्टर नाउन नहीं है, ध्यान रखना, सेकंड फॉर्म है तो V2 है ना। यहां डॉक्टर है वर्ब, और अगर डॉक्टर वर्ब है और किसी अकाउंट्स को डॉक्टर कर दिया गया है, इसका मतलब उसके साथ छेड़छाड़ कर दी गई है। तो क्या किया? To make changes in account books, ऐसा, to clear the doctor's bill, to verify the accounts in detail, और टू मैनिपुलेट the accounts. Accounts के साथ छेड़छाड़ कर दी गई है, अकाउंट्स को क्या कर दिया गया? मैनिपुलेट कर दिया गया है। 51, the thief was on good terms with the police. जो चोर था वो पुलिस के साथ कैसे टर्म्स में था? अच्छे टर्म्स में था, मतलब दोनों की घुलती मिलती थी, अच्छा रिलेशनशिप था। बताओ क्या होगा? केप्ट टर्म्स एंड कंडीशंस, नहीं। वॉज फ्रेंडली, यस और नो? यस। 52, John's offer of help was turn down by the police. किसी के ऑफर को, किसी की रिक्वेस्ट को टर्न डाउन कर देना, इसका मतलब क्या करना है? एक्सेप्ट करना है? नहीं, नकार देना, खारिज कर देना। तो क्या किया गया जॉन के ऑफर को? Sent back, twisted around, refused, declined, yes. कौन सा ऑप्शन होगा? Option number C.
53, Chintan is so innocent that he wears his heart in his sleeve. वो जो अपना हार्ट है वो कहां पहन कर रखता है? अपनी स्लीव पर। हार्ट है अंदर, कोई देख नहीं सकता क्या है इसमें, स्लीव के ऊपर तो जो भी रखा हुआ है सब दिखता है। तो अगर कहा गया wear his heart in his sleeve, इसका मतलब बड़ा इनोसेंट है। इनोसेंट तो इसे पहले ही बोल दिया था। इतना इनोसेंट है कि जो भी बातें उसके मन में होती है वैसा ही वो बाहर होता है। मैन्युपुलेटिव नहीं है, डॉक्टर नहीं करता अकाउंट को। देखो, wears dress that does not match, expresses his feelings openly, yes or no? Yes. 54, the poor subordinates are made scapegoats by their superiors. क्या कर दिया सुपीरियर्स ने अपने सबॉर्डिनेट्स को? स्केपगॉट बना दिया। स्केपगॉट का मतलब क्या होता है बच्चों? बलि का बकरा बना दिया। इसका मतलब गलती थी किसकी? सुपीरियर्स की। लेकिन ये जो आरोप, ये जो दोष मढ़े, ये किस पर मढ़ दिए गए हैं? ये उनके सबॉर्डिनेट्स पर। तो बलि का बकरा बना दिया उसे। देखो, scolded with arrogant reactions, treated humbly तो बिल्कुल भी नहीं है, डेवलप्ड पुअर रिलेशंस नहीं है, पनिश्ड फॉर अदर्स मिसडीड्स बिल्कुल ठीक है। गलती है किसी और की, गलत किया किसी और ने और पनिश किया आपको, तो आप खुद क्या बन गए? बलि के बकरे। That is in English scapegoats. 55, it was a red letter day in the history of the world. History of the world में इसे रेड लेटर डे कहा गया। देखो बच्चों, जैसा ऐसा कहते हैं, the Independence Day is considered to be a red letter day for every Indian. जो इंडिपेंडेंस हमें मिली बड़े बहुत सालों बाद, बहुत सेक्रीफाइस करने के बाद, वो हमारे लिए आज भी एक रेड लेटर डे है। तो कैसा देना ये? A day with bloodshed, ई है ना, ब्लड शेड हो गया था, नहीं। A dangerous note about the destruction, नहीं। A day memorable for some joyful event, yes और नो? यस, आजादी मिली थी इंडिपेंडेंस पे हमें। 56, the little girl with her flawless performance. Flawless performance, इसमें कोई गलती नहीं है, perfect, impeccable. The little girl with her flawless performance stole the show. Stole the show, stole second form है, स्टील फर्स्ट फॉर्म होगी। तो स्टील the show का मतलब क्या है? शो चुरा लिया। शो चुरा लिया का मतलब क्या है? शो में कुछ और चल रहा है कि नहीं ऑडियंस को नहीं पता, वो किसी एक चीज पे अटेंटिव है। तो क्या करना है? दिल जीत लेना। तो क्या किया? दिल जीत लिया है। Stole something from the show, नहीं। क्रेप्ट इनटू the show, नहीं। Won everybody's praise, yes और नो? यस, दिल जीत लेना। 57, his friends beat the boy. यहां बीट किसी की पिटाई करने वाला ये, his friends beat the boy to pay off old scores. जो ओल्ड स्कोर्स थे, जो पुराने अकाउंट्स थे, उन्हें पे कर दिया है, पुराना हिसाब चुका दिया है। पुराना हिसाब चुकता कर देने का यहां मतलब क्या है? उसने पहले बॉय को मारा होगा, फिर बॉय ने हिसाब चुकाया, उसकी भी पिटाई कर दी, तो क्या किया? बदला लिया है। तो चलो देखो कौन से ऑप्शन में बदला लिया है। To refund old dues, to take revenge, बिल्कुल ठीक है, बदला लेना क्या कहलाता है? To take revenge. 58, Tagore was a man of letters. Letters का मतलब है अल्फाबेट, अल्फाबेट से बनता है लिटरेचर। तो जो टैगोर साहब थे ये मैन ऑफ लिटरेचर, खूब लिटरेचर के धनी थे, बहुत कुछ इन्हें साहित्य में आता था। क्या होगा? Of wide contacts, an excellent letter dictator, a great writer of letters, proficient थे किसमें? लिटरेचर में। So proficient in literary art. कौन सा ऑप्शन होगा? Option number D. 59, the reputed company जिसकी बात कर रहे हैं is in the red due to the recession. Reputed company recession के कारण लाल हो गई है, रेड हो गई है। इसका मतलब क्या होगा? प्रॉस्पर कर रही है, फ्लरिश कर रही है? नहीं, इसका मतलब कर्जे में डूब गई है। तो बच्चों अगर ऐसा लिखा होता है इन the red तो इसका मतलब होता है इन डेट, कर्जे में होना। अगर ऐसा लिखा होता है इन the black तो इन the black का होना मतलब कोई कर्जा नहीं है, है हमारे पास पैसा। तो देखो जरा, इन the red चाहिए यहां तो, इन the red मतलब मेकिंग मनी नहीं, लूजिंग मनी हो सकता है, इन डेंजर नहीं, स्पेंडिंग मनी नहीं, क्या होगा? Losing money, option number B, कर्जे में है। Last question for the day, they were offered 6 months rent in lieu of notice to vacate the building. तो they were offered 6 months rent दिया गया उन्हें इन ल्यू ऑफ। बच्चों इन ल्यू ऑफ अगर लिखा होता है तो इन ल्यू, ल्यू का मतलब होता है प्लेस, तो इन ल्यू ऑफ का मतलब क्या हो जाएगा? इन प्लेस ऑफ, के स्थान पर, की बजाय। क्या होगा ऑप्शन? Option number B. चलिए बच्चों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day.